है। वाह, मुझे यहाँ अच्छा लग रहा है। मैं पहले अपना ढक्कन खोलकर देखना चाहती हूँ। वाह, किंडर सरप्राइज! तुम्हारे पास क्या है? मेरे पास भी ठीक यही चीज है। कितनी अजीब बात है। हाँ, तुम सही कह रही हो, मुझे भी थोड़ा अजीब लग रहा है। अच्छी बात है यह कि हम दोनों भाग्यशाली हैं। मुझे चॉकलेट अंडे पसंद है। मेरी राय में यह सबसे अच्छी डिजर्ट है। देखो तुम कचरा कहाँ फेंक रही हो सूजी, सभी रैपर मुझ पर उड़ रहे हैं। माफ करना, मैं अपने खाने को देखकर ज्यादा ही खुश हो गई थी। मैं इसे खाने के लिए और इंतजार नहीं कर सकती। वाह, अंदर कैंडी है, बहुत बढ़िया। उन्हें जल्द से जल्द अपने मुंह में डालना होगा। यार, यह कितना स्वादिष्ट है। चॉकलेट के साथ चॉकलेट का सही संयोजन। मुझे और चाहिए। वाह, इस अंडे में गमी कैंडी है, मुझे ये पसंद है। हर बार एक नया सरप्राइज, ये बहुत अच्छा है। अफसोस की बात है कि तुम समझ नहीं पा रही हो कि मैं किस बारे में बात कर रही हूँ। मुझे आशा है कि मेरे सरप्राइजेस भी उतने ही अच्छे होंगे। वो हम देखेंगे, लेकिन अभी मुझे अपने मजे लेने से मत रोको। वाह, चॉकलेट, हर बार सरप्राइज अधिक से अधिक अच्छा होता जा रहा है।
Okay.
तुम क्या देख रही हो? अपने अंडे को खाओ। तुम सही हो, मेरे लिए करने का समय आ गया है। आह, यह क्या है? असली कच्चा अंडा? मुझे इसकी उम्मीद नहीं थी। क्या तुम्हें लगता है इतने से ही हो गया? नहीं, इसे पूरा खाओ। आशा करती हूँ कि कुछ और हो। मैं फिर से अंडे का स्वाद नहीं चखना चाहती। अरे नहीं, फिर से घिनौना, कितना खराब। मुझे अंडे से नफरत है। लगता है किसी की किस्मत उसके साथ नहीं है। देखो, मेरे पास और भी चॉकलेट है, है ना बढ़िया? वैसे मेरे पास एक अच्छा आइडिया है। हम इसे हवा में उछाल सकते हैं और अपने मुंह से पकड़ सकते हैं। देखो कितना आसान है। मुझे भी दो। ओह, दर्द हुआ। तुम बस मना कर सकती थी। मुझे चिढ़ाना बंद करो, यह मजाक नहीं है। मुझे लगता है मैं जानती हूँ कि सूजी से कैसे बदला लिया जा सकता है। उसे असली अंडा देना होगा। मुझे तुम्हारी आंखों में ईर्ष्या दिखाई देती है, ये तुम मान लो। यह क्या है? ये बिल्कुल चॉकलेट जैसा नहीं लग रहा है। छी, कितना घिनौना है। मुझे पता है ये तुमने ही किया है। तुमने मुझ पर क्यों थूका सूजी? यह कुछ भी नहीं है, अब तुम खाओ। तुम्हें पता है मुझे कोई आपत्ति नहीं है। मेरे पास एक शानदार योजना है। मेरी राय में यह कॉस्ट्यूम मुझे बहुत सूट करता है। मुझे समझ नहीं आ रहा है तुम क्या कर रही हो। मैं स्वादिष्ट फ्राइड अंडे बनाऊंगी, ऐसा कि तुम मुझसे ईर्ष्या करोगी। क्या सुगंध है, बढ़िया है ना? यहाँ से हटो सूजी, मैं तुम्हें नहीं दूंगी। मुझे नहीं पता था कि तुम इतना अच्छा खाना बना सकती हो, लेकिन मुझे डर है कि तुम अपनी डिश का स्वाद नहीं चख पाओगी। मैं इसे रोक दूंगी। तुम क्या कर रही हो सूजी? अरे नहीं, अंडे मेरे चेहरे पर गिर गए।
और यह रहा हमारा नया खाना। चलो रॉक पेपर सीजर से पता करते हैं पहले कौन शुरू करेगा। हुर्रे, ये मैं होंगी। वाह, कोक की बोतल। तुम भाग्यशाली हो। आओ देखें कि मेरे पास क्या है। मुझे भी कोका कोला मिला है। कितना अच्छा। मुझे लगता है कि इनमें से एक बोतल चॉकलेट है। कितनी अजीब बात है, मैं इसे खोल नहीं पा रही हूँ। शायद इसे अपने दांतों से काटना चाहिए। वाह, यह चॉकलेट है। मैं लकी हूँ। कितना अच्छा। शायद मेरे पास भी चॉकलेट की बोतल हो। नहीं, यह नियमित कोला है, लेकिन यह इससे भी कम स्वादिष्ट नहीं होगा। पता नहीं मेरे बोतल के अंदर कुछ है भी या नहीं। क्या यह वाकई खाली है? यह सही नहीं है। हुर्रे, इसमें से चॉकलेट निकल रही है। लगता है मेरा सपना सच हो गया। कमाल का स्वाद है, मैं रुक नहीं सकती। ये अफसोस की बात है कि सभी अच्छी चीजें इतनी जल्दी खत्म हो जाती हैं। तुम्हें अपने आप को देखना चाहिए सूजी, शायद तुम्हें सब साफ कर देना चाहिए। वाह, मेरे पास अभी भी बहुत सारे चॉकलेट है। मैं यह सब खा सकती हूँ। तुम क्या कर रही हो? यह अच्छा नहीं लग रहा है। मुझे परवाह नहीं है। मुख्य बात यह है कि मुझे स्वादिष्ट लग रहा है। खैर, मैं किसी भी तरह से अपनी नाक तक नहीं पहुंच पा रही हूँ। हाँ, यह ठीक है। शाबाश सूजी। मैं बोतल के बारे में पूरी तरह से भूल गई। इसे भी खा सकते हैं क्योंकि यह चॉकलेट से बना है। बिल्कुल, यह बहुत स्वादिष्ट है। जब तक मैं पूरा खा नहीं लेती तब तक मैं रुकूंगी नहीं। कम से कम मेरे लिए एक टुकड़ा छोड़ दो, मुझे यह खाना है। मेरे मुंह से पानी आ रहा है। तुम्हें क्या चाहिए? चॉकलेट के लिए तो कहना भी मत, मैं यह किसी को नहीं दूंगी। लेकिन हम दोस्त हैं। अच्छा है कि मेरे पास और कोला है। मुझे लगता है कि तुम इसे मेरे साथ शेयर कर सकती हो। तुम सही हो, क्यों नहीं? देखो अंदर कुछ है। कहाँ पे? वहां देखो। मूर्ख, मैंने तुम्हें धोखा दिया सूजी, और तुमने मुझ पर विश्वास कर लिया। यह सही नहीं है, तुम ऐसा नहीं कर सकती। क्या तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हें ऐसे ही छोड़ दूंगी? ऐसा नहीं है। मेरे पास स्टॉक में मेंटोज हैं। मुझे लगता है ये बहुत आसान है। हम सभी जानते हैं कि अगर इसे कोक में डालते हैं तो क्या होता है। वाह, देखो वहाँ क्या है। बस वहाँ से ध्यान मत हटाना, वहाँ कुछ खास है। बस हो गया। मुझे कुछ नहीं दिख रहा है सूजी। यह क्या हो रहा है? कोला मेरे चेहरे पर उड़कर क्यों आ रहा है? अरे नहीं, स्थिति नियंत्रण से बाहर हो गई है। हम जारी रखते हैं। क्यों नहीं? मुझे अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा है। यह मिर्च है। मुझे भी इसकी उम्मीद नहीं थी। तुम शुरू करो। खैर नहीं, इस बार तुम मुझे बेवकूफ नहीं बना सकती। मैंने इसे खाने से मना कर दिया है। तुम शुरू करो। Good luck. ठीक है, अगर तुम इतना जोर दोगी तो मैं शुरू करती हूँ। हम्म, कितना अच्छा स्वाद है। हाँ, ये चॉकलेट है। मैं भाग्यशाली निकली। मैं बेकार में डर रही थी। एक सेकंड रुको, इसका मतलब मेरे पास असली मिर्च है। ऐसा नहीं हो सकता। काश मैं इसे तुम्हारे साथ शेयर कर पाती। ये बहुत छोटी है। खैर, आखिरी टुकड़ा बाकी है। क्या स्वादिष्ट है। अब तुम्हारी बारी है।
लेकिन मुझे डर लग रहा है। मुझे तीखा खाना से नफरत है। तुमने मुझ पर मिर्च क्यों फेंकी? मैं तुम्हें थोड़ा डराना चाहती थी। मैं पहले से ही डरी हुई हूँ, मुझे इसे मत खिलाओ। बस बातें बंद करो और इसे खाओ। चलो अपना समय बर्बाद मत करो। तुम सही कह रही हो, इसे जल्द से जल्द खत्म करना बेहतर है। मेरे लिए दुआ करना। वाह, यह बिल्कुल भी तीखा नहीं है, मुझे यह पसंद है। ध्यान से, तुमने मुझे सीधे माथे पे मारा। अरे नहीं, मुझे तीखापन महसूस हो रहा है। मिर्च ने अपना असर दिखलाना शुरू कर दिया है। लगता है इसमें थोड़ा और आग जोड़ना चाहिए। यह लो, ड्रिंक पियो। धन्यवाद, पानी से मुझे राहत मिलेगी। लेकिन ये टबैस्को है, तुमने मुझे फिर धोखा दिया। मदद करो, मैं अंतरिक्ष में जा रही हूँ। वाह, यह यहाँ सुंदर है, पर मुझे अच्छा महसूस नहीं हो रहा है। वाह, तुम्हारी उड़ान अच्छी हो सूजी। अरे नहीं, मैं गिरने वाली हूँ, मुझे बचाओ, मुझे चोट लग जाएगी। तुमने मुझे नीचे गिरा दिया। ओह, माफ करना, ये दुर्घटना थी। पारारा में आपका स्वागत है। मैं इतनी बदनसीब क्यों हूँ? मेरे पास केवल एक पिज्जा है, क्योंकि बाकी के मुझे मिल गए हैं। नहीं, मेरे पास सारे पिज्जा है। जरा इस टावर को देखो। ओह my God, तुम्हारे पास इतने सारे पिज्जा हैं और मेरे पास केवल एक। यह सही नहीं है। रोना बंद करो और जल्दी खाना शुरू करो। आशा है कि मेरा पिज्जा कम से कम स्वादिष्ट हो। यह पक्का दूसरों की तुलना में ज्यादा स्वादिष्ट लग रहा है। हम्म, यम्मी। और कितना सारा चीज है। मुझे चीज बहुत पसंद है। हम्म, अरे मैं तुम्हारे लिए कोई कचरे का डब्बा नहीं हूँ कि तुम मुझ पर बचा हुआ खाना फेंकती रहोगी। यह लो। तुम लड़ क्यों रहे हो? मैंने इसे जानबूझकर नहीं किया। मैं भी जल्द से जल्द अपना पिज्जा खाना चाहती हूँ। इसे देखकर ही मेरे मुंह में पानी आ रहा है। मैं तेजी से और ज्यादा आसानी से खाने का एक तरीका जानती हूँ ताकि मेरे हाथ गंदे ना हो। वाह, ओह, मुझे नहीं लगा था कि कोई ऐसा कर सकता है। तुम ये कैसे कर रही हो? पिज्जा इतना स्वादिष्ट है इसलिए मैं ये कर पा रही हूँ। ओ, ओ, मुझे क्या हो गया? मुझे नहीं लगता है कि अब तुम पिज्जा खा पाओगी, लेकिन हमें वो खाने से कोई दिक्कत नहीं है।
आ, मुझे तुरंत खुद को ठीक करना होगा। ऐसे अजीब लग रहा है। मेरा पिज्जा कहाँ गया? किसने चुराया? आ, सच में किसने हिम्मत की? ओह, तुम चोर, शर्म नहीं आती? <laughs> मुझे बिल्कुल भी शर्म नहीं आती, क्योंकि मैं केवल इस बारे में सोच रहा हूँ कि मैं अपने पिज्जा के ढेर को कैसे खाने जा रहा हूँ। तो मेरे सबसे स्वादिष्ट पिज्जा, अब तुम्हें खाने का समय आ गया है। शायद तुम्हें वो नीचे से नहीं खाना चाहिए। अरे यार, इससे क्या होगा? या हमने तुमसे कहा था। <laughs> हाँ, ये एक मस्त पिज्जा राउंड था। <laughs> मुझे इस तरह की सजा क्यों दी जा रही है? मुझे लहसुन से नफरत है। यह किसे पसंद होगा? तुम लोग बदकिस्मत हो क्योंकि मेरे पास केवल एक लहसुन है। तुम क्यों हंस रही हो?
Okay.
तुम्हें इसे सबसे पहले खाना होगा। यह आसान है, मैं कायर नहीं हूँ, इसलिए मैं इससे जल्दी निपट लूंगी। बस मुझे उल्टी नहीं होनी चाहिए। मुझे लगता है मैंने खुद को ज्यादा ही ताकतवर समझ लिया। इस तरह का बकवास खाना बिल्कुल गलत है। बस बहुत हुआ। यह क्या? तुम्हें अपने लहसुन को पूरा खत्म करना होगा। मेरे पास तुम्हारे लिए एक स्पेशल उपहार भी है, एक लहसुन प्रेस। तुम इसमें सारा लहसुन डाल सकती हो और इसे सीधे तुम्हारे मुंह में दबा सकते हैं। मुझे नहीं चाहिए, मुझे उल्टी हो जाएगी। खाना तो पड़ेगा। अपना मुंह खोलो। कितना खराब। अब लग रहा है कि मेरे मुंह में किसी बिल्ली ने, ठीक है तुम समझ गए ना। छी, मैं भी इसे सूंघ सकता हूँ। ये कैसी बदबू आ रही है, कितना भयानक है। अच्छा है कि मेरे पास ऐसे मामलों के लिए हमेशा गम होता है। तुम्हें बहुत बहुत धन्यवाद। अब यह बदबू नहीं आई और मुझे यह सहना नहीं होगा। एलेक्स, लहसुन खाने की तुम्हारी बारी है। मैं इसे क्यों खाऊंगा? देखो कि इसे कितना अच्छा हार मिल सकता है। अपनी शरारतें बंद करो, तुम्हें इसे वैसे भी खाना पड़ेगा।
Okay.
ओ, ठीक है, लेकिन पहले सभी एक्स्ट्रा चीजों से छुटकारा पाना होगा। मेरे पास इसके लिए एक बहुत बड़ा फूलदान भी है। अब इसमें सिर्फ इसकी कली बची है, तो इसे खा सकते हैं। ओह, मैंने अपने जीवन में इससे ज्यादा घिनौना स्वाद कभी नहीं चखा है। सच में ये बदबू बर्दाश्त करने लायक नहीं है। एक साधारण कपड़े का पिन हमें हमेशा किसी भी गंध से बचा सकता है, और अगर ये काफी नहीं है तो हमें हर जगह एक एयर फ्रेशनर स्प्रे करने की जरूरत है। लेकिन लगता है कि सिर्फ एयर फ्रेशनर मदद नहीं कर रहा है, हमें बदबू के स्रोत को बेअसर करने की जरूरत है।
यह मदद करता है, लेकिन इसे घर पर दोहराने की कोशिश न करें क्योंकि एयर फ्रेशनर बहुत खतरनाक होता है। पर अब मुंह से कोई बदबू नहीं आ रही है। जूली, तुम किसका इंतजार कर रही हो? जल्दी करो और अपना लहसुन खाओ। ओ, मैं बचपन से ही इस चीज से नफरत करती हूँ। अगर तुम मेरा चेहरा हरा होते हुए देखना तो मेरी मदद करना प्लीज। ये कितना घिनौना है। आ, तुम इतनी जल्दी में क्यों हो? तुम्हें जल्दी करने के लिए नहीं कहा गया है, लेकिन इस तरह से मैं इस लहसुन से जल्द से जल्द निपट लूंगी। वाह, क्या हिम्मत है और क्या स्पीड है। जूली, तुम बहुत अच्छा कर रही हो। बस हो गया, अब कोई और लहसुन नहीं। ओह, इतनी बदबू तो मुझसे भी नहीं आई थी। जूली, मुझे माफ करना, लेकिन हमें तुम्हें अलग करना होगा, नहीं तो बदबू हर तरफ फैल जाएगी। अरे किस लिए? मैं सांस नहीं ले पा रही हूँ, मुझे लगता है मैं गिर रही हूँ। इसने काम किया, से कम अब कमरे में बदबू नहीं फैलेगी और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। हुर्रे! अरे यार, मैं टिक टैक के साथ भी बदकिस्मत हूँ और मैं लकी हूँ, मेरे पास एक पूरा पैक है। देखो कौन सच में लकी है। हाँ, मुझे भी कभी कभी अच्छे ट्रीट्स मिलने ही चाहिए। मेला, तुम्हारे पास सबसे कम कैंडी है तो तुम शुरू कर सकती हो। मुझे लगता है कि मेरे लिए एक टिक टैक कैंडी खाना मुश्किल नहीं होगा। स्वादिष्ट है, लेकिन बहुत कम। एलेक्स, अब तुम्हारी बारी है। आखिरकार अब मैं खा सकता हूँ। आ, यह क्या हो रहा है? कुछ भी क्यों नहीं निकल रहा है? मेरी कैंडी कहाँ है? आ, <laughs> एलेक्स की कैंडी खत्म हो गई है। यह रहे। यार, अब मैंने टेबल पर टिक टैक बिखेर दिया है। मुझे लगता है कि मैं इसे एक साधारण स्ट्रॉ के साथ जल्दी से इकट्ठा कर सकता हूँ। हो गया। जूली, केवल तुम ही बची हो। मेरे पास कैंडी का सिर्फ एक बड़ा पैक नहीं है, मेरे पास सामान्य पैक का पूरा ढेर है। यह सभी के लिए काफी है। यहाँ और भी है। सभी कैंडीज मेरी है। मुझे टिक टैक बहुत पसंद है, इसलिए मैं जल्दी से सारे पैक खा जाऊंगी। उफ, उसने हमारे साथ शेयर भी नहीं किया। <laughs> यह कोई बड़ी बात नहीं है। मैं एक पैक चोरी करने का तरीका जानती हूँ। ताड़ा, और यह रहा हमारा कैंडी। वहीं रुक जाओ तुम दोनों, चोरी करने में शर्म नहीं आती? आ, कोई एविडेंस नहीं है, तुम कुछ भी साबित नहीं कर सकती। अच्छा, अब मैं तुम्हें एक सबक सिखाती हूँ। जूली का बदला भयानक होगा। हाथ ऊपर, यह लो। कैसा लगा?
अब समझे मेरे ट्रीट चुराने से क्या होता है? वाह मिला, कितने सारे कैंडी है। चलो जल्दी से पकड़ो। हाँ बिल्कुल सही कहा। अरे नहीं, मेरे पास कोई टिक टैक नहीं बचा है। मैंने ये सब गोलियों पर खर्च कर दिया। लेकिन तुमने इसे अपने दोस्तों के साथ तो शेयर किया। <laughs>